नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए काली मिर्च का अद्भुत प्रयोग का। इसे जानने के लिए कृपया हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel crazy India को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपकी हेल्थ से संबंधित सभी जानकारियाँ हम लेकर आते हैं, जिससे कि आप घर पर औषधि बनाकर ही उनका इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य ही जीवन है। अब मैं बात करूंगा आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए काली मिर्च का अद्भुत प्रयोग। काली मिर्च को पीसकर घी बूरा संग खाएं, नेत्र रोग सब दूर हो, गिद्ध दृष्टि हो जाए। नेत्रों के लिए परम हितकारी काली मिर्च का ये प्रयोग करने से कमज़ोर दृष्टि वालों के लिए बहुत ही बेहतरीन है। इससे नेत्रों के सभी रोग दूर होकर आंखों की रोशनी गिद्ध के बराबर अर्थात अति तेज और दूर से दिखने देखने वाली हो जाती है। तो ये जानते हैं, ये जो कहावत थी अपने आप में सारी कहानी बयां करती है। काली मिर्च में निसंदेह नेत्र ज्योति बढ़ा देने की अद्भुत क्षमता होती है, जिसमें बताया गया है कि काली मिर्च को पीसकर देसी गाय तथा बूरा शक्कर के साथ मिलाकर नित्य खाने से समस्त नेत्र रोग दूर हो जाते हैं तथा व्यक्ति गिद्ध के समान तेज दृष्टि वाला बन जाता है। यह तीनों को बराबर मात्रा में मिलाकर चूर्ण बनाएं। तीनों को 100-100 ग्राम की मात्रा में मिला लीजिए। इस प्रयोग को अधिक शक्तिशाली बनाने के लिए शरद पूर्णिमा की रात को ये मिश्रण तैयार करके चंद्रमा की किरणों के नीचे पूरी रात रखें और चंद्रमा की शीतल किरणों के प्रभाव से यह मिश्रण अत्यधिक शक्तिशाली बन जाता है दोस्तों। तो मिश्रण नेत्रों के लिए काली मिर्च के अद्भुत मिश्रण को प्रयोग करने की विधि, यह मिश्रण सुबह नाश्ते से एक घंटे पहले गाय के दूध के साथ एक चम्मच सेवन करें। सर्दियों में यह दो चम्मच तक सेवन किया जा सकता है। यह प्रयोग पंद्रह से नाइन नब्बे दिन तक सेवन करना है। यह अपना रिजल्ट आपको पंद्रह से बीस दिनों में दिखाना शुरू कर देगा। अगर चश्मा लगा हुआ है या नेत्रों में ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप इसके सेवन से, इसके सेवन के साथ में सुबह शौच मल त्याग के साथ शीर्षासन जरूर करें और ध्यान रहे कि आसन करते समय दोनों आंखें बंद हों, अन्यथा नेत्र ज्योति बढ़ने के बजाय कम हो जाएगी। तो ये थे दोस्तों हमारी वीडियो नेत्रों के लिए काली मिर्च के अद्भुत प्रयोग। इसे जान अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपकी हेल्थ से संबंधित सभी जानकारियाँ हम लेकर आते हैं, जिससे कि आप घर पर औषधि बनाकर ही उनका इलाज कर सकते हैं और स्वस्थ जीवन जी सकते हैं, क्योंकि स्वास्थ्य ही जीवन है। धन्यवाद दोस्तों।